हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं HINDUSTAN UNILEVER इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर टू एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और इस कंपनी ने क्या डिविडेंड दिया है कि नहीं, यही चीज़ के बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। HINDUSTAN UNILEVER इस कंपनी के रिजल्ट की बात करें तो आप लोगों के सामने स्टैंडर्ड रिजल्ट प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट से वो करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के results को कंपेयर करेंगे। ये है इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट और ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिल जाता है, वो है यहाँ पर fourteen thousand eight hundred sixty six crore rupees का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर हम देखने जाए तो यार यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ जाता है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। कंपनी के यहाँ पर एक्सपेंस की बात करें तो purchase of stock in trade, cost of material and वो सारी चीज़ों को मिला ले तो कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर eleven thousand six hundred forty seven crore rupees का देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। कंपनी के यहाँ पर से नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का नेट प्रॉफिट इस क्वार्टर के अंदर two thousand six hundred sixteen crore rupees का देखने को मिलता है, जो पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले और इस क्वार्टर के अंदर दोनों यहाँ पर से सेगमेंट के अंदर कंपनी का जो प्रॉफिट है वो तेज़ी से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। कंपनी का ओवरऑल जो रिजल्ट है वो कंपनी ने यहाँ पर बहुत ही अच्छा प्रॉफिट जनरेट करके दिखाया है, जो एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। कंपनी के अर्निंग पर शेयर की भी बात करें तो इलेवन पॉइंट थर्टीन रुपीज़ पर कंपनी का ईपीएस देखने को मिलता है, जो पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले और पिछले क्वार्टर के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तरीके से ग्रो करता हुआ नजर आ जाता है। ठीक है, तो यार कंपनी का रिजल्ट कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। जो आप लोगों ने HINDUSTAN UNILEVER के शेयर में यहाँ पर से शॉर्ट टर्म के लिए खरीदारी की थी और आप लोग आप लोग अभी इस कंपनी के अंदर प्रॉफिट बुक करना चाहते हो तो यार two thousand seven hundred sixteen rupees का लेवल और two thousand eight hundred forty rupees का लेवल या फिफ्टी रुपीज़ का लेवल, ये दोनों लेवल्स पर कंपनी के शेयर में बिकवाली करके चल सकते हो। बाकी जो लोग इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करना चाहते हो तो यार उन लोगों के लिए कुछ लेवल्स दिखा देता हूँ। पच्चीस सौ चालीस रुपये का लेवल, उसके बाद तेईस सौ बीस रुपये का लेवल और इक्कीस सौ बारह रुपये का लेवल, ये तीनों लेवल्स पर कंपनी के शेयर में खरीदारी करके चल सकते हो। ठीक है, तो बाइंग एंड सेलिंग लेवल आप लोगों को मैंने दिखा दी है। तो ये था हमारा व्यू यहाँ पर HINDUSTAN UNILEVER इस कंपनी के रिजल्ट को लेकर। बाकी कंपनी ने रिजल्ट यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्रेजेंट किया है, ऐसे ही कंपनी रिजल्ट प्रेजेंट करती हुई रही तो यार आने वाले समय में कंपनी के शेयर में न्यू हाई लगते हुए देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय लव, गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट डे में। Good bye.